आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, क्वेश्चन दे रखा है कि एक कार में लगे पीछे देखने वाली 1.5 मीटर वक्रता त्रिज्या के दर्पण में 10 मीटर दूरी पर स्थित एक बस का आभासी प्रतिबिंब बनता है। ठीक है बच्चों, तो दर्पण बस के प्रतिबिंब को लगभग कितने गुना बढ़ाकर दिखाएगा? ठीक है बच्चों, ऑप्शन दे रखा है बच्चों ए, बी, सी, डी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले कि जो द, जो कार में जो दर्पण लगा होता है बच्चों, ठीक है, पीछे की वस्तुओं को देखने के लिए, ठीक है, वो कैसा दर्पण होता है? वह होता है बच्चों हमेशा उत्तल दर्पण। ठीक है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों कि कार में पीछे की वस्तु को देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। ठीक है, पीछे की वस्तु को देखने के लिए, ठीक है बच्चों, किस दर्पण का उपयोग करते हैं? उत्तल दर्पण का, वस्तु को देखने के लिए, क्योंकि एक ऐसा प्रतिबिंब बनाता है बच्चों, आभासी बनाता है और वस्तु से छोटा बनाता है। ठीक है, तो कार में पीछे की वस्तु को देखने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। ठीक है बच्चों, उत्तल दर्पण का उपयोग करते हैं। अब देखिए बच्चों, अगर हम यहाँ पे देखें बच्चों तो उत्तल दर्पण होता है कुछ इस तरह से। ठीक है, इसका ये वाला भाग जो होता है बच्चों पॉलिश होता है। ठीक है, ये वाला इसका भाग जो होता है बच्चों पॉलिश होता है। ठीक है, और ये इस सतह से क्या होता है, किसी वस्तु का परावर्तन होता है। ठीक है, इस सतह से किसी भी वस्तु का क्या होता है बच्चों, परावर्तन होता है। ठीक है, कुछ इस तरह से मान लेते हैं वस्तु ए बी है। तो यहाँ पे देखेंगे बच्चों कि इसकी हमें क्या दे रखी है, वक्रता त्रिज्या दे रखी है, तो आर बराबर एक दशमलव पाँच दे रखा है, तो एफ बराबर हम जानते हैं बच्चों आर बाई टू होता है। ठीक है, इसका मतलब एक दशमलव पाँच बाई टू। अच्छा, एक दशमलव पाँच, देखिए दशमलव को अगर हटाते हैं बच्चों तो यहाँ पे दस हो जाएगा, पाँच त्याई पंद्रह, पाँच दूना दस। ठीक है बच्चों, इसका मतलब हम इसे तीन बटा चार भी लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसको हम इसी फॉर्म में भी रहने देते हैं। ठीक है, अब अगर हम बात करें बच्चों दर्पण सूत्र की, तो ये होता है वन बाई एफ बराबर होता है वन बाई, और ये वैल्यू होती है बच्चों धनात्मक। ठीक है, उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। ठीक है बच्चों, one by F one by V plus one by U होता है। ठीक है, तो यहाँ पे वैल्यूज को पुट करें बच्चों, तो तीन बटा चार, चार को ऊपर लिख लेंगे, बराबर अभी भी हमारा प्रतिबिंब की दूरी होती है बच्चों दर्पण से, जो हमें दे रखी है दस मीटर, सॉरी प्रतिबिंब नहीं बच्चों, हमें वस्तु की दूरी दे रखी है दस मीटर। ठीक है, तो भी हमें यहाँ पे निकालना है प्लस वस्तु की दूरी। हम क्यों निकालते हैं बच्चों भी, क्योंकि हमें यहाँ पे आवर्धन निकालना है। ठीक है, तो हम जानते हैं बच्चों ये होता है प्रतिबिंब की दूरी अपन वस्तु की दूरी विद द माइनस साइन। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे अगर हम देखें बच्चों तो हमें क्या मिलेगा? वस्तु की दूरी हमें दे रखी है बच्चों कितना? दस, ठीक है? अब देखिए बच्चों, वस्तु अगर सामने रखा है, अगर हमारी रे इस दिशा में जा रही है तो ये धनात्मक होगी। अब हम कोई भी दूरी मापते हैं बच्चों तो इसके ध्रुव से मापते हैं, ठीक है? तो मान लेते हैं वस्तु यहाँ से दस मीटर की दूरी पे है तो इस रे या किरण के विपरीत दिशा में होने के कारण इसे हम माइनस लिखते हैं, ठीक है? तो माइनस ये हो जाएगा दस तो यहाँ पे हो जाएगा चार बटा तीन, और ये इधर आ जाएगा तो प्लस का एक बटा दस बराबर हो जाएगा एक बटा बी, ठीक है बच्चों? तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा बच्चों? भी का मान मिल जाएगा। तो वन बाई भी बराबर क्या हो जाएगा बच्चों? यहाँ पे एलसीएम लेते हैं, तीस आ जाएगा, ठीक है? तो ये हो जाएगा बच्चों यहाँ पे चालीस और यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों? तीन, ठीक है बच्चों? क्या हो जाएगा? तिरालीस बटा तीस। भी का मान हमने यहाँ पे निकाला बच्चों तो भी बराबर क्या हो जाएगा? तीस बटा तिरालीस हो जाएगा, ठीक है? और यहाँ पे देखिए बच्चों इस, इसका मात्रा क्या होगा? मीटर, क्योंकि हमारा यू किसमें था? मीटर में था, ठीक है? अब आवर्धन देख लेते हैं बच्चों कितना होता है। तो यहाँ पे देखेंगे बच्चों भी हमने निकाला तीस बटा तिरालीस, ठीक है बच्चों, धनात्मक में रहेगा। और u किसमें आएगा बच्चों? ऋणात्मक में, ठीक है? तो क्योंकि u हमें जो दे रखा है बच्चों वो माइनस दस मीटर है, ठीक है? तो इसको हम लिखेंगे बच्चों ऋणात्मक माइनस दस, ठीक है, माइनस का दस। तो ध्यान से देखिए बच्चों, ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और m बराबर हमें क्या मिलेगा? जीरो से जीरो ये कैंसिल हो जाएगा, तीन बटा तिरालीस, राइट। तो इसका मान कितना आता है बच्चों? इसका मान आएगा दशमलव जीरो सिक्स नाइन, ठीक है? या इसी को हम लगभग क्या लिख सकते हैं बच्चों? दशमलव जीरो सात, ठीक है? तो ये हो जाता है बच्चों इतना गुना, मतलब कह सकते हैं कि कितना गुना हो जाएगा बच्चों? दशमलव जीरो सात बी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है? बी करेक्ट ऑप्शन है। सो थैंक यू बच्चों।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।